इस फीडियो में मैं आप लोगों के साथ दो बॉलिवुड फिल्मों के अपटेट्स शेयर करूँगा और दोनों आयती 1957 में एक का नाम है शार्दा और एक का नाम है मुसाफिर पहले बात करते हैं शार्दा जो आयती 22nd मार्च 1957 को जिसको पांच में से 3 स्टार्स की रेटिंग दी गई थी और ये एक बॉलिवुड रोमेंटिक ड्रामा फिल्म है जिसको L.V. प्रसाथ ने डारेट किया था अब आ जाते हैं फिल्म के राइटर पर तो राइटर है विश्वा मित्र आदिल और इंदर राज आनंद कास्ट की बात करें तो इसमें राज कपूर, मीना कुमारी, शियामा, राज महरा और अनीता गूहा लीट रोल में और सपोर्टिंग रोल में नजर आए थे इसका बजेट एग्जेक्ट नहीं पता चला कलेक्शन की बात करें तो फिल्म का जो इंडिया का लाइफ टेम नेट कलेक्शन था वो था 50 लाग रूपे का और इंडिया का जो लाइफ टेम ग्रॉस कलेक्शन था वो था 90 लाग रूपे का अब रही बात वाइटिक्ट यान यह जो फिल्म है, यह एक 1954 में आयâte, टमिल फिल्म जिसका और नाम था इधिर पराधातू पराधातू ऐसा ही कुछ नाम था बड़ा मुश्किल नाम है इधिर पाराधातू और यह जो फिल्म है शार्दा, यह इसी टमिल फिल्मका रीमेक है माफ कीजिएगा मैं टमिल फिल्मों के नाम इतने असानी से नहीं लेपा था टमिल हो जाए, टेलगू हो जाए या फिर कंडड हो जाए इनके नाम बहुत जादा मुझे बोलना मुश्किल लगता है उसके लिए माफ ही चाहता हूँ तो ये होगी रीमेक के बाद अब करते हैं फिल्म के एवोर्ट्स के बाद तो फिल्म को टोटल तीन एवोर्ट्स मिले थे फिल्म फिर एवोर्ट्स में पहला एवोर्ट था बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का जो मिला था राज महरा को अब करते हैं गानों की बात तो शारदा के अंदर टोटल आठ गाने थे गाने कमपोस किये थे सी रामचंदरा जी ने लिरिक्स लिके थे राजेंदर कृष्षन ने अब सिंगर्स की बात करे तो गाने गाये थे मनना दे अब आजाते हैं तूसरी फिल्म जिसका नाम है मुसाफिर जो आईती 26 मार्च 1957 को फिल्म को पांच में से फोर स्टार्स की रेटिंग दी गई थी और ये एक बॉलिवुड ड्रामा फिल्म है जिसको रिशिकेश मुखर जी ने डाइरेट किया था इसके राइटर पर आजाते हैं तो वो है रिटविक घातक और रिशिकेश मुखर जी कास्ट की बात करें तो इसमें दिलिप कुमार, किशोर कुमार, सुचितरा सेन और निरुपा रोय लीट रोल में और सपोर्टिंग रोल में नसर आई थे बजेट इसका exact नहीं पता चला कलेक्शन की बात करें तो फिल्म का जो इंडिया का लाइफटेम नेट कलेक्शन था वो था 45 लाक रुपे का और इंडिया का जो लाइफटेम ग्रॉस कलेक्शन था वो था 90 लाक रुपे का अब रही बात verdict यानि hit और flop की तो आपको बता दे कि मुसाफिर box office पर above average साबित हुई थी और इसी कलेक्शन के साथ ये फिल्म 1957 की नंबर 10th highest grossing Bollywood film बनी थी और ये रिशी मुखर जी के as a director debut film थी फिल्म को एक एवार्ट मिला था नेशनल फिल्म एवार्ट में जो हुआ था 1957 में और एवार्ट था 3rd best feature film in Hindi का एवार्ट आप गानों की बात करते हैं तो फिल्म के अंदर टोटल 6 गाने थे गानों को कंपोस किया था सलील चोधरी ने अब सिंगर्स की बात करें तो गाने गाये थे श्यामल मित्रा जी ने दिलीब कुमार जी ने दिलीब कुमार जी ने में एगान गाया था लता मंगेशकर जी किशोर कुमार जी शम्षत बेगम जी और मनना दे तो चलिए दोस्तों इसी के साथ इस वीडियो में फिल्हाल इतना ही मैं हूज जतिन आप सब का दोस्त और मेरे इस चैनल बॉली व्यूस का होस्त मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके आप सब भी बन जाए मेरे दोस्त अब आप सबसे मुलकात होगी अगली वीडियो में तब तक के लिए जै हिंद